कुछ लोगों को बस या ट्रेन में यात्रा करते हुए या ऑफिस की कुर्सी पर बैठे-बैठे नींद आ जाती है, लेकिन कुछ लोगों को रात को सोते समय भी नींद नहीं आती। अनिद्रा या insomnia एक ऐसी समस्या है जिसने आज दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रभावित कर रखा है। इससे पीड़ित व्यक्तियों के लिए नींद आना या सोते रहना मुश्किल होता है। इस समस्या में रात को नींद बहुत देर से लगती है, लग जाने के बाद भी बार-बार खुलती रहती है या फिर बीच रात में नींद पूरी तरह खुल जाती है और दोबारा वापस नहीं आती। अनिद्रा के सामान्य से लेकर बहुत कुछ भयंकर प्रभाव भी हो सकते हैं। अधिकांश मामलों में अनिद्रा के कारण तनाव यानी स्ट्रेस, चिंता यानी एंजाइटी और डिप्रेशन समय के साथ-साथ होने लगता है और एक समय पर आकर स्वभाव में चिड़चिड़ापन और बेचैनी आ जाती है। कारण, रात को भोजन करने के बाद जल्दी सो जाना या रात में हैवी भोजन कर लेना, सोने का समय फिक्स ना होना और दिन में सोना, सोने से पहले computer, TV, video games, smartphone या अन्य स्क्रीन का आंखों से संपर्क होना, सोने से पहले ऑफिस, स्कूल, स्वास्थ्य, आर्थिक या परिवार से जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में सोचना, ये कुछ आम कारण हैं जिनकी वजह से हमारा दिमाग रात को सोने के लिए सही तरीके से तैयार नहीं हो पाता और नींद लगने में काफी ज्यादा समय भी लगता है। उपचार। रात को नींद ना आने की समस्या चाहे कितनी भी गंभीर और पुरानी क्यों ना हो, कुछ आसान घरेलू नुस्खों के जरिए अनिद्रा या insomnia से आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। जो लोग सोने के लिए नींद की गोलियों का सहारा लेते हैं, उन्हें उस समय तो नींद आ जाती है, लेकिन इन दवाइयों का दिमाग और किडनियों पर बहुत बुरा असर पड़ता है और साथ ही थोड़े समय बाद हमारा दिमाग इन दवाइयों के खिलाफ उल्टा रिएक्शन डेवलप कर लेता है, जिससे कि आगे चलकर नींद लाने के लिए दवाइयों का असर होना भी बंद हो जाता है। इसलिए कभी भी ऐसी समस्या में दवाइयों पर निर्भर नहीं होना चाहिए और हमेशा नेचुरल तरीकों से ही इनका इलाज करना चाहिए, क्योंकि इन तरीकों से ही किसी भी बीमारी की सीधे जड़ पर असर होता है और वो हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। तो चलिए जानते हैं ऐसे ही कुछ आसान घरेलू नुस्खों के बारे में। त्रिफला। अगर आप रात को देर से भोजन करते हैं तो ऐसे में सोते समय पाचन क्रिया ज्यादा देर तक सक्रिय रहती है, जिसकी वजह से खाना भी ठीक से नहीं पचता और दिमाग पूरी तरह शांत नहीं हो पाता। ऐसा होने पर रात को सोने से पहले 5 से 10 ग्राम त्रिफला के चूर्ण को आधे गिलास हल्के गर्म पानी में मिलाकर पिएं। इससे खाना भी जल्दी पच जाता है और रात को नींद भी अच्छी आती है। केले। अनिद्रा का उपचार करने में केले विशेष रूप से लाभदायक हैं। केले नींद को बढ़ाते हैं क्योंकि इसमें प्राकृतिक रूप से मांसपेशियों को रिलैक्स करने वाले मैग्नीशियम और पोटेशियम मौजूद होते हैं। रात को सोने से एक घंटे पहले 2 से 3 केले खाने से भूख शांत होती है, अच्छी नींद भी आती है और देर रात उठकर कुछ खाने की आदत से भी राहत मिलती है। सौंफ।
सौंफ खासकर गर्मियों में हमें गहरी नींद प्रदान करने में बहुत फायदेमंद होती है। 10 ग्राम सौंफ को लगभग 50 ग्राम पानी के साथ तब तक उबालें जब तक कि पानी घटकर आधा ना रह जाए। आधा हो जाने के बाद इसे लगभग 200 ml हल्के गर्म दूध के साथ मिलाकर सेवन करें। इसे पीने के बाद आप देखेंगे कि आपको नींद भी जल्दी आ जाएगी और एक बार सो जाने के बाद रात में नींद खुलेगी भी नहीं। भांग। भांग वैसे तो शिव भगवान का प्रसाद है। हमारे देश में इसका सेवन त्योहारों पर आनंद उठाने के लिए भी किया जाता है, लेकिन भांग एक ऐसी आयुर्वेदिक खाद है जिसके अलग-अलग तरह के इस्तेमाल से कई बीमारियों का इलाज भी होता है। रात में नींद नहीं आने की प्रॉब्लम में भी भांग से एक असरदार औषधि बनाई जा सकती है। लगभग 150 ग्राम गुलाब के फूल की पंखुड़ियों में 50 ग्राम भांग और 300 ग्राम मिश्री मिलाकर अच्छी तरह पीस लें और इस तैयार चूर्ण को फ्रिज में स्टोर कर लें। रोजाना इसमें से 20 ग्राम चूर्ण को एक गिलास दूध के साथ मिलाकर इसका सेवन करें। आप देखेंगे कि सोते समय आपका दिमाग शांत होने लगेगा और नींद भी गहरी आएगी। गाजर का रस। गाजर के अंदर अल्फा कैरोटीन नामक तत्व होता है, जिसका सेवन करने से यह हमारे दिमाग को रिलैक्स करता है। रोजाना शाम के समय 250 ml यानी कि लगभग एक गिलास गाजर का जूस पीने से रात में नींद नहीं आने की समस्या में फायदा मिलता है। शंख पुष्पी और अश्वगंधा, ये दोनों ही ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो कि खासकर दिमागी रोगों में बहुत लाभकारी हैं। आयुर्वेद में इनका इस्तेमाल शारीरिक और मानसिक रोगों को ठीक करने के लिए पुराने समय से किया जाता आ रहा है। ये इतनी फायदेमंद हैं कि इनके लगातार तीन दिन के सेवन से ही बीमारी में 50% से भी ज्यादा सुधार आ जाता है। अश्वगंधा और शंखपुष्पी के चूर्ण को बराबर मात्रा में मिला लें। उसके बाद लगभग 5 ग्राम के इस मिश्रण को घी और मिश्री के साथ मिलाकर इसका सेवन करें और ऊपर से दूध या पानी पी लें। इससे रात को गहरी नींद आती है और अनिद्रा की समस्या समाप्त हो जाती है। अन्य जरूरी टिप्स। दोपहर और शाम को कैफीन का सेवन सीमित करें। याद रखें कि चॉकलेट खाने और कोल्ड ड्रिंक पीने से भी शरीर में कैफीन की मात्रा बढ़ती है। कमरे को व्यवस्थित रखें। सुनिश्चित करें कि आपके पास आपकी जरूरतों के मुताबिक सही बिस्तर और गद्दे हों। घटिया गद्दे मांसपेशियों की समस्याओं और नींद में भी बाधा उत्पन्न कर सकते हैं। नियमित रूप से सोने और जागने का एक पैटर्न बना लें। इसके परिणाम स्वरूप आपका शरीर आंतरिक रूप से भी उस पैटर्न के अनुसार अपने आप को ढाल लेगा और आपको निर्धारित समय पर सोने और जागने के संकेत देगा। दिन में चाहे कितनी भी नींद आए, लेकिन झपकी ना लें। दोपहर में ली जाने वाली झपकी से रात में नींद आना मुश्किल हो सकता है। दिन में थोड़ा व्यायाम करने की आदत डालें।
शाम को हल्का भोजन खाएं, क्योंकि शाम को अत्यधिक भोजन करने या बिस्तर पर जाने से ठीक पहले खाना खाने से आपकी नींद में बाधा आ सकती है। सोने से पहले अपने मन को परेशान करने वाले विचारों से मुक्त करने की कोशिश करें और अपने आप को आरामदायक तथा दिमाग को शांत करने वाली गतिविधियों में इन्वॉल्व करें, जैसे कि पढ़ना या मन को शांत करने वाला म्यूजिक सुनना। इन सभी जरूरी बातों का ध्यान रखने के साथ साथ अगर आप रोजाना बताए गए आसान घरेलू नुस्खों का सेवन करते हैं तो देखते ही देखते अनिद्रा या रात में नींद नहीं आने की समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। हमें कमेंट जरूर करें और ऐसी ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।